विलास्पूर सहर के बीच बस स्टेंड पर बनी नाला ठेकेदार की लापरवाही कहें या फिर नगर निगम प्रशासन की उदासींता कोई कुछ भी कहें लेकिन नुकसान सिर्फ आमजिनता का हो रहा है जो रोज मर्रा की जिंदगी जी रहे हैं जिनको ब्यापार करना है वो सबसे ज़्यादा परेशान है धर असल पुराने बस स्टेंड इसकी नाली को लेकर ब्यापारियों ने नगर निगम और विधायत पर गंभीर आरोप लगाया है ब्यापारियों ने कहा कि नाली की वजह से हर शाल बारिस के मौसन के समय तालाब बन जाता है जिसकी वजह से नाली कहां पर है गड़े कहां पर है और सड़क कहां पर है इसका पता नहीं चल पाता है जिसके कारण कई लोग गिर कर घायल हो चुके हैं यहां के ब्यापारियों का कहना है कि नाली को भी अधूरा बना कर छोड़ दिया गया है, जो लोगों को इलिए खत्रा बना हुआ है, इसमें कई लोग गिप चुके हैं, महिने बीट गए हैं लेकिन अब तक इसका निर्मार कारे पूरा नहीं किया गया है। किस तरीकी से हो सकते हैं, मैं तो पूछना चाहता हूँ, दो लोगों से जो तेजधार करा रहे थे, वो कहा हैं, क्या उनको दिखनी रहा है, जो बस्टेंड में क्या इस्तिती है, और हमारे दूसरे आदायनी महा महीम, महा पावर जी, वो जो पूजा में बैस्त थे, वो अभ पर इनके कुछ समझ में नहीं आ रहा है, यह नशे सत्ते के नशे में इतने चूर है, जो जनता परिशान हुए, यह मरे, इस वेरी अनफॉचुनेट जो हो रहा है हमारे शहर में, और निनिये हैं, अब प्रसासन कमिशनर कर क्या रहे हैं, यह क्या ठेकेदारों से मिली भग करके काम करा रहे हैं, मेरे को तो यह पूरी संदेव की बू आ रही है, जाच का विशाय है, यह तो ऐसा संभव कैसे है आपता, यह बस टेंड जैसा मुख्य मार, मत खुला पड़ा हुआ है, कभी गाड़े डूपकी मर रहे हैं, आदमी इसकी, कहीं भी चले जाओ, गंड़ चल रहे हैं, कंस्ट्रक्शन का काम, और ववस्थित तोर पे पूर शहर को खोदापूर बना के रखा हुआ है, किछला सरकार का भी यही इस्तिती थी, इस सरकार का भी उससे बड़ा इस्तिती, हमारे शहर भमवासी भूबत रहे हैं, अभी भी समय है, कमिशनर साहब से प्रिट हो गया होता, नहीं तो मैं बता रहा हूँ, मुझे सिर्फ 8 घंटा चाहिए, वो जो खुला है उसको ढखने में, अगर मेरे इजाज़त नहीं देता कानून, तो मैं अपने पैसे से खर्च करके और ढख देता हूँ, बहुत गलत बात, अभी मैं निवेदन कर रहा ह ने तो 90 दिन शेस बचा है, बलासपूर वासी अब बलासपूर की जनता आपको बताने वाली है